हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ नाजीन आज का दिन एक बार फिर पाकिस्टनी सियासत का बहुत ही दिल्चस्प और मारका खेस किसम का दिन था और ऐसा लगता है कि पाकिस्टनी आने वरे जो सियासी जंग है उसके खदोखाल बड़े वाज़े होते चले जा रहे हैं आज तकरीबन तबाम ही सियासी जमातों के लीडरान ने अपने अपने जल्से किये इसकी तफसील से हम बाद भी करेंगे लेकिन थोड़ा सा जिकर वहां से शुरू करता हूँ कि सेनिट के इलेक्शन्स में जहां नवाज शरीष सहाब को पी टी आई और पीपल्स पार्टी की कमबाइंड मुताहिदा कोशिश के सामने बहुत बड़ी शिकस्त हुई उसका गम उसका दुक जो है वो नवाज वासी बड़ी वाज़ थी याराब फिर मैं तक्रीर ने करता हूँ लेकिन इसी कर्वेंशन सेंटर के इजलास में नवाज शरीष सहाब ने ये भी इशारा किया या इल्जाम लगाया कि पी टी आई और पीपल्स पार्टी तो किसी के चाबी के खिलोने हैं ये वो इल्जाम था जिसका आज पीपल्स पार्टी के कोच चेर परसन चेर परसन जनाब बिलाबल जर्दारी भुटो ने कोटली सत्या में खिताब करते वे यूं जवाब दिया आज भी मियास साब से बड़ा चाबी वाला खिलोना कोई नजर नहीं आता मसला सिर्फ ये हैं कि आप ये चाबी खिलोने के अंदर टूट गए है लेकर नाज़ीन आज की दिन की असल सिग्निफिकंस असल एहमियत ये नहीं है असल एहमियत ये है कि सियासी जमातें नए नारों की तलाश में थी इस प्रोग्राम में एक सजाद रफा हमने इसका इशारा किया कि पुराने तमाम नारे अब बेकार हो चुके हैं बलंट हो चुके हैं और सियासी जमातों को अब नए नारों की जरूरत है आज सुभा सुभा हमने देखा कि ट्विटर पे फवाद चौधरी साब तेरीक इनसाफ के स्पोक्स परसन अपने फॉलवर से ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हमें नए नारे दिये जाएं हमें नए नारों की जरूरत है हमें तजावीज भेजें लेकिन महतरमा मर्यम नवाज ने वो नया नारा आज लगा दिया है एक नारे से इनका इस्तक्बाल करना कौन से नारे से जर्दारी इमरान भाईबाई भाई हसन अबदाल के करीबं ने ये नारा जो है वो दे दिया और ये वो नारा है जो उसके बाद नावाज शरी साबभ ने भरपूर तोर पे धुराया सलीम मांडवी वाला वो पीपल्स पार्टी का उमीदवार था पीपल्स पार्टी का इमरान खान के पीटी आई के मेंबरों ने लाइन बना कर उसको वोट दिया तीर के निशान पे वोट डाला इमरान खान के लोगों ने ये जर्दारी और ये इमरान खान ये दोनों एक ही सिक्के का नाम है एक ही सिक्के का जो नए पाकिस्तान की बात करते हैं ये धोका है अवाम को धोका ये दोनों जरदारी और इमरान भाई भाई है नादरीन पंजाब के अंदर जो सियासत की जंग होनी है वो जो जंग का जो मंदर है उसकी उसकी जो पैटल ग्राउंड की जो लाइन्स है वो आज ड्रॉ हो गई है लगता है प्रियम एलन की स्ट्राटीजी होगी के पीटी आई को पीपल्स पार्टी के साथ दथी करके मारा जाए और यो पीपल्स पार्टी के बारे में पंजाब के वोटर के अंदर के जहनों में जो नेगिटिविटी है जो मन्फी रुजहनात है उनको पीटी आई के उपर फैंका जाए दूसी तर खुर्शी चाह साथ आपकी स्ट्रेट्मेंट जो मसलसल इलेक्शन में सीट एज साथ इसका बला क्या जबाब दे पाएगी इसे हम अपने अनलेस के सामने रखते हैं मुझे स्टूडियो में जॉइन कर रहे हैं प्रोफेसर शैबाज गिल साथ उनके साथ ही तुछ रखते हैं प्रॉमिनिन अनलेस जनाब इर्शाद भटी साथ और मुझे वाया वीडियो लिंक जॉइन करें लहूर से जनाब हफीज अला नियाजी साथ आप क्या समझते हैं इर्शाद भटी साथ के डिसकेशन का आगाज करें देखिए पहले तो आपने चार पांच स्राट चलाए उसमें से चार पांच फिक्रे मैं हदियातन पेश कर रहा हूं आपको ये मेरे व अमर कुंडे लगाए रखें तीसरा है हमारी हमारी फायर बर्गेड़ें वो हैं जो आग पर पिट्रॉल का छिड़काओ करके कह रहे हैं कि फिकर ना करो आग बुझने वाली है आप ये नारे पार्टियों को दे रहे हैं जी मैं दे रहा हूं आप वो भी ले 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 आप भ ये जो भंबल भुसा किसम की जमूरियत है भंबल भुसा हाँ इसका जोड़ जोड़ हिल रहा है और इंजर पिंजर हो चुका है आखरी है कि जो जो सारे आज़ के बियानाद को मैं समब करता हूँ कि दुनिया भर का कपड़ा जहालत की सतर पोशी नहीं कर सकता और ये मर्य बक्वास तो मैं नहीं कहता दिल कर रहा था लेकर बेकार इसलिए था कि वोट को इज़त तब मिलेगी जब वोटर चाहेगा हमारा वोटर अभी नहीं चाह रहा कि उसको इज़त मिले ठीक है दूसरी बात और जो जिनकी अपनी इज़तें ना रही हो उन्होंने वो अगलों को क्या इसलिए नहीं ज़िए इसमें अफ़ीज उला नियाजी साहब को लेकर आओं इसी सवाल के साथ नियाजी साहब आपको लगता है कि ये जो नारा मरिय बीबी ने दिया है कि अमरान और जरदारी भाई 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 ये नारा चल पाएगा बेकेगा जाज़ साहब अगर कि आमाँ पाऊं चोटे दिबाग लंबी जमाने मैं भी थोड़ा सा इंट्रो पेस्ट करूं मुझे खुशी होती है कि आपका इंट्रो जो है वो निवाज शीफ एंड कंपनी के खिलाफ एक एंडाइटमेंट होती है और यह हकीकत है कि जिस तरीके से हमेशा आप इंट्रो होता है उसके उपर एक चार्ज शीट क्रियेट हो जाती है मेरे विए खुशी होती कि आप जो है यह बात शाद भटी साब पर छोड़ देते और वो बड़े मुसर तरीके से इसी तरीके से चुगत बाज़ी करके और डायलॉग लगा के और पूरी एक डायलॉग इनके और दिल पसीज़ा थे देखें सहसादान जब अपने बड़कर को दिखता है उससरे यह तहर करना है मैंने इसको कैसा डैस करना है अब काली मेरे आंगारे थे खामोश कर हो जाओ करना है मैं चला जाओगा यहां से तो इसका मतलब यह तो नहीं था क्यों मायूस करे थे यह यहां पे ड्रॉप हुई है मैं न्याजी साब को सुन पा रहा हूँ लेकिन गालबन न्याजी साब जो है वो मुझे नहीं सुन पा रहे मैं फिर उनकी तरफ वापस आता हूँ उसका सुन पा रहा हूँ यह सारी गुफटगू का एक फिक्रा चोटे दिमाग लंबी जबाने अल्ला खेर बेड़े पार की कोशिश कर रहे हैं के जर्दारी इमरान भाई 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 सो दोनों की स्ट्राइड़जी मुफटलिफ डिरेक्शन से आ रही है लेकिन मकसद उनका यह है कि दोनों एक पीटी आई को सरफ नुक्सान पहुचाना चाते हैं दूसरा उनके से फायदा उठाना चाते हैं दे देखें तो 13 सीट्स ही तेरा सीट्स में नवाज श्रीफ साब जो अभी कह रहे हैं कि तीर पे वोट डाले गए तो वो तो तो तीर पे सारे वोट दे रहे थे रहे थे रज़ाराबानी साब को और पी टी आई ब्लॉक करना चाहती थी और तेरा सीट्स के साथ वो अब आप विनर है वो पी टी आई है विकाज उन्होंने तेरा सीट्स वे देखें जरदारी साब को तो सैनेट की सीट मिल रही थी चेर्मेंशिप वो नहीं मिली अब रजारबानी उनके चेर्मेंट सैनेट होते आज नहीं है एफेक्टिवली और उसके अलावा पी एमलन के पास ज्य पार्टी इमर्ज होई है मैं अमंग पलिटिकल पार्टी की कह रहा हूँ डीप स्टेट को छोड़के तो वो पी टी आई है विकाज तेरा मेंबर्स के साथ इतनी एफेक्टिव ये रब की तरफ से हो गया है उनकी अपनी जहानत है डीप स्टेट की जो गाउंटर एटैक है नवाशरी साब का मरियम बीबी का कि ये तो भाई भाई है उसका क्या होगा उसकी वज़े ये है कि आप देखिए जब ये एफेक्टिव होई उसमें हम सब को पता है कि पीबस पार्टी की जरूरत थी वो जिन मकदमात में फसे हुए थे जो कुछ था वहां पे शॉर्ट ट अब नवाशरीफ की कोशिश है कि जो पीटी आई का लगज है जो पीटी आई की बैड गवरनेस या माजी की नामकबूल उनकी सियासत है उसको गले डाला जाए पीपल्स पार्टी की और पीपल्स पार्टी भी यहां पे बहुत एफेक्टिवली खेल रही जैसे आपने तरू दी जा रही है इसका मकसद पीपल्स पार्टी का यह कैसा तमाम पीपल्स पार्टी का वोटर जो पीपल्स पार्टी की करप्शन या बदनवानियों की वज़े से पीटी आई की तरफ चला गया था अब पीपल्स पार्टी यह कह रही है कि पीटी आई हमारी ही तरह की है और हमने किलाबरेशन की अच्छा अब भूजे हमारे साथ हमारे साथ दुबारा मिला है हफीज अला न्याजी साब आप जब कहते हैं कि इंडाइटमेंट आपने कर दी मैंने कन्कुलूजन दिया है मेरा कंक्लूजन ये है कि नवाज शरीफ साहब की अब हिक्मत अमली ये है मरियम की नवाज की कि वो पीटी आई को जोड़ना चाहते है पीपलस पार्टी के साथ और पीपलस पार्टी के बारे में जो मनफी जजबात और जो नेकिटिविटी पाई जाती है पंजाब के तूर जो फरमाए नासिव ये बलके बिलको तूल वर्ज में जितने हमारे मुदबर हैं दानिश्वर हैं और हमारे जो तैजिया निकार है वो उस पे गोर करें कि जो फैक्स है न फैक्स जो जो हमारे पास धकाय कहना अच्छा अब तुबारा नासिए वही मसला है वाजी जो हाँ उसमें आप फरंट मैंन का किरदार अदा कर रहे हैं और यह नहीं होने देगी आप वोट की इज़त नहीं कर रहे हैं वोट की इज़त करें खुदा के लिए यह ऐसा ना करें अफिज अलाई साब को लें जमुरियत कत्रे में पढ़ गई है इस वकत अगर उनका ना बो अगर परस्पेक्टिव कुछ नहीं जहालत है जहालत के लांगा परबत है उसके अमामी अदालते हैं रहे हैं अगर हम एक ब्रेक ले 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 नाज़ीन यहां से ब्रेक ले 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 और लाहुर के साथ जहां से हफीज अलाई आजी साहब का सैटलाइट लिंक जो है उनकता उसको हम जोडते हैं पर हम आपके सामने वापस आते हैं आप्टर ब्रेक नाज़ीन वेलकम बैक मैं माज़वत खाह हूँ कि सैटलाइट लिंक की खराबी के विज़ा से उसके ब्रेक डाउन हो जाने के विज़ा से हमें पहले जल्दी ब्रेक लेनी पड़ गई थी इसका मतलब है कि टेकनालोजी कितनी हची क्यों न हो टोटली आप उस पर रिलाई नहीं कर सकते बहराल मैं चलता हूँ सीड़ा अपना सवाल आपकी तरफ लेके आता हूँ कि आप समझते हैं कि जो इंडाइटमेंट है वो दर खकीकत एक अनालसिस है और वो अनालसिस ये है कि पीमलन की इस वकट स्ट्रैजी ये है कि पीटी आई को पिल्थ पार्टी के साथ जोड़ा जाए और जो मन्फी रुझान जो है वो पीपल्स पार्टी के गिरत है उसको पीटी आई की ऊपर फैंका जाए इस चीज़ से आप इतफाक नहीं करते? डार्ट साथ मैंने आप से जान की हमाँ पाई थी और आप ने दे दी थी 65 साल की उमर में मुझे इंडाइटमेंट कभी पता है और अनेलिसिस कभी पता है तो जो मेरा तासर था मैंने वो का आपके सामने पेश कर दिया अब जो है ना माज़द के साथ अब आप आज आएं देखें जी मसला यहा है कि यहां पे जो सुरतियाल हो रही है कि अमरान खान ने बेहतरी पॉलिटिक्स की तेकि बहत्रीन पॉलिटिक्स क्या होती है और कस्टेटिट पॉलिटिस बहत्रीन होती है कि आप वो इस बात को क्राइम समझ रहे हैं निवाज शीव साथ में जर्दारी को वोट नहीं दूँगा वो कहते हैं वो तीर पर निश्रीन लगाने पर त्यारते ही बिल्कुल त्यार होंगे और होंगे वो तो कह रहे हैं कि हम लगाएंगे ये तो इमरान खान साब की जिजगती और शर्म दी कि जब उन्हें संजरानी को मुबारिक बात दी तो उन्हों ने इत्यात लाजब कि उन्हों ने दूसरा जो मार्डी बाला था उसको मुबारिक बात नहीं दी फिर जिस तरीके से बुलस्तान हकूमत अंडर्माइन हुई जिस तरीके से सारी चीजे हुई देखें मेरा मेरा और आपका और भती साब का हमारा क्या काम है हम सारे लोग जो हम को पॉलिटीशन ही है हमने एह हकाइक को सामने रखके analysis देना है हकाइक पे बुडाट साब कभी compromise दां करने देते आपका program जो आसमान को touch करेगा analysis जो है मेरा कमजोर होगा जाहरे है है शार्थ भटी साथ जतना इंटेलियरं नहीं हो या दूसरे दोस्त बैटे हैं उनकी उस जिती मेरी कैपस्टी नहीं होगी लेकिन अनेलिसिज जो है उसके अनदर सुक्वर मोसके मेरी लीनिंग होगी मेरी तिल्चस्पी नून के साथ और तरीके तारीकिर्ण साथ होगी तो हम को favor करूंगा लек abortions को तोर मोर के नहीं हम क्या कर रहे है आइनलिस्ट वह M कावियर नवा है बतीशाब के बारे में मैं एक उर्जद कर दूँ système क्यों चोर कह रहे है चोटा जमाँ लमबी जब्बान Rights सब दौली शाह के चुवए हैं छोटे दमाग नहीं क्योंकि इन टोपें लग गई हैं उनके उपर एक खुल बनाद दिये के सोलोई के उससे ज्यादा दिमाग नहीं काम कर रहा है और उस दमाग को एक जो कुछ उसके अंदर डाल दिया गी है मुक्त फार्मूला उसी को मताद ले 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 लिए लगा दिये बड़े निया आप ट्रास्ट्राक शूरह जायागी उसमें के तो बट्री सब्सक्राइब को पनाव 20 मृट में नहीं को दे दे हैं सारे अजग दे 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 जी जी दे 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 उससे इतना टाइम नहीं है टीवी के पास के मर्शल है आप जिस जमूरीए तकी बात कर रहे थे या जिस जमूरी रवईयों की बात कर रहे थे उसकी मैं दो-तीन facts के साथ example देता हूं अगर इसमें से कोई वो खराबी निका ले तो मैं कसूरबार हूं यह जिस जिसको मैं जमूरियत नहीं मानता, यह जो चल भामबड़ भूसा है, क्या है जमूरी ब्यूटी, जहां मैं ब्यूटी को हूँ, वहां अपने उल्ट लफ़ सोच लेना है, यह मेरबनी कर लीजेगा, जमूरी ब्यूटी मुलाइजा करिए कि अताउ ला मेंगल, अक्तर मेंगल अब्दसमा दचिकजई, मेमूद दचिकजई, बाचा खान, वली खान, अस्फंद यार वली खान, भुटो साब, बेनजीर भुटो, जर्दारी, बिलावल, नवाज शरीफ, शेबाज शरीफ, मर्यम सहबा, हमज़ा, एक, जमूरी ब्यूटी मुलाइजा किये कि 35 साला सिया की बाद, अपनी आप्शन की घुलामी ना मिलने पर चोधरी निसार का जो हाल हुआ है, वो आपके सामने है, जमूरी ब्यूटी मुलाइजा करिए कि सरे महलों और स्विस बैंकों का दिफार कर, पांच साल करता रहा अब फरतुला बाबर, एक तक्रीर में चंद जमले खरा आप क्या कह दिए, क्या हाल हो गया, जमूरी ब्यूटी मुलाइजा कर रही है, मरियम मुल्जम होकर, पच्चीस पच्चीस गाड़ियों में आती है, गो के वो जमूरी मुलक जो नहीं है, इंगलेड वहां वो सड़कों पे फिर रहे होते हैं, कोई हर्ज नहीं, बिलावल बनवाने आता है, पूरा इलाका खाली करवा लिया जाता है, जमूरी यह है, कि जब कौमी अस्म्बली चोड़ दें यह लंबा हो जागा, जमूरी यह है, कि जब मिया साब वोट को इजद देने का दावा करते हैं, तो उस वक्त उनके पीछे जिया और मुशर्फ के लोग जमूरी ब्यूटी यह है, कि जब मिया साब इनकलाबी और मजाहिनती होने का दावा करते हैं, तो इर्द गिर्द, सारों के इर्द गिर्द गिर्द, लेकि इनके इर्द भी अरब पती होती है, जमूरी ब्यूटी यह है, कि जब मिया साब पाकिस्तान के, कायद आजम के पा वक्त उनका अपना उमीदवार्ज याउला का उपनिंग बैट्समैन होता है और परवेज रशीद के बाद अंदर खाते हैं जिस बंदे की वो कोश्चें करते हैं वो मुशायद हुसान सेयद होता है जिसका पूरा केरियर ही है कि जब हकूमती पारिटी बदलती है तो उस बे जल्दी बात खते हैं आखरी लियाई साब ने जो मुझे पर लगया है नहीं मेरे भाई हैं तो मैं उसको सिर्फ उनको ये बताना चाहता हूं कि बन्यादी तोर पे ये है कि क्या राजा जफरलहक को पढ़ने वाले जमूरी और वोट थे और जो संजलानी साब को पढ़ने वाले वो मिनिट जोंग के फरी मिनिट्स हैं एक सो तीन बंदों ने आके सेनट के सारे बंदों को निकाल दिया तीन एक सो तीन फूजीयों ने और उनका कि वोट हम डालेंगे क्या बलोचिस्तान में कभी न्याजी साब ने इस पर बात करने की कोशिश की है कि वो दो दिन पर रहता था जारी और अचिक जई के पास ठेके पे था बलोचिस्तान और और बाकी छोड़ें एक करोड जो गरीबों का पानी गवादर में था वो जेब में डाल ले ता किया इस पे नहीं है कि कितनी जदादे बनाएं और आखरी दो आखरी दो आखरी दो आखरी दो पर पर नियाई साब का सारा टाइम आखरी दो बाते अब मेरे कौम परिस्त अचिक जई साब ने फरमाया कि आईन और पाकिस्तान सेनेट इलेक्शन के बाद खतरे में पड़ गया फडरेशन का नमेंदा उसका भाई ये गवरनर खुद भी असमबली में रिजाइन नहीं किया असल बिज़ ने ने का मुझे शरम आ रही है सेनेट में बैठ के अगले दन उसी शरम के साथ सेनेट में बैठे थे रिजाइन नहीं किया ये कौल ओफिल के तजाद है जिए जमूरी लोग में ये बादशाओ और बादशाओ के हक में बोल रहे हैं जमूरियत बिलकुल ठीक थी जब तक शहबाद शरीफ को आपने नहीं बनाया नून लीग का प्रेजिडंट हमजा शहबाद जमूरियत की खिदमत कर रहे थे के इंगलेंड में कहीं वो आपको नजर नहीं आ रहे थे आप उनके वालद प्रेजिडंट बन गए हैं प्राइ जाए बूर्ड में थे जब ये टिकेट के बूर्ड में थे और इन्हों नहीं कहा था कि अगर अफगन सहाब के बेटे को बेटे को मैं इतने ہजार वोट से नह रहाओं तो मैं वापिस ले लूँगा अपना फैसला कि मुझे टिकेट देना चाहिए था और ये वह नहीं को भी जवाब देने देना भाई नियाजी साब डाक साब एक पचास मुलकों के एक सो चालीस सियासोदानों के खिलाब पैनामा आया कुछ ने रिजाइन किया कुछ चले गए नवाजी साब के मुकदमा चला और जब टी ओ आर असमली में जमूरियत में नहीं तैय हुए खुद लिखा जूडिशनल कमिशनल को और फिर मिठाईयां बांटी फैसले फैसले पर नियाजी साब का भी प्रस्पेक्टिव ले ले जी जी नहीं आजी साब मेरे पार कितने साइकेंड्स हैं 15 या 20 हैं 35 हैं चले डाग साब जनाब देखें डाग साब पहली बात तो यह है कि कहते हैं न चोड़ते लाठी कले मैं और भाईया दो मेरी आपको तस्वीर लगा देनी चाहिए थी और पूरा पौना घंटा आप तीन लोग ले ले लेते और पार ही अपनी गुफ्तबू जो है वो ख बटी साब के बारे में तो मैं सिंबल ये कहूंगा अगर उनको अपनी बात पे खुद यकिन होता तो एक बात को बीस तफ़ा ना दुराते ये पहली तफ़ा करता है कि वो कितनी उनकी अपनी अपने आपको कन्विंस का रहे थे आएर बार बार दुरा के और बे में नहीं मैं लग बिनी कहुँगा तै islands कि मेरे बाट बैरा चोटे हूंगा, बाट बाफ ने है। मेरी जहाल लял कर, लजुाब बें। लजुक्ल जवाब दे। मेरा चोटा पैरा बाई जुछा। बे मक्सद की लॉजिकल बात कर रहे थे। तीसरी बात ये है कि हमारे दोस्त बैठे हैं बेमकसद भी थी और लाजिकल भी जो कहते हैं कि मेरी बात डाट साब मुझे बात प्लीज मुझे करने दे खुदा के वासे मैं आपके प्रोग्राम के अंदर आखरी दफ़ा शामिल हो रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता ये है कि मुझे बात नहीं करने दी जाती और मैं हमेशे इसलिए आता हूँ कि ताके आप अपने मौकफ को उन लोगों में आम कर सकें जो दो चार मुझे भी सुना चाहते हैं आप जादा उनको मतास्था कर सकते हैं इन्हों ने फरमाया कि अफिजला न होती है जो आपको पता होता है तो आप गलत करते हैं अब चहालत वो होती है कि आपको किसी चीज़ा पता नहीं होता और असर्टिफ तरीका से कहते हैं अब आप बता दें मेरे साथ को दिनाई कीजिए आप इस बात की आप इस बात को दिनाई कीजिए इस फोरम पे आप इस हुए थे आपने कहा था कि मुझे टिकेट दीजिए आप जिस बंदे को टिकेट दे रहे हैं मैं उसको इतने हजार वोट से हरा दूँगा और अगर ना हरा सका मैं अजाद खड़ा हो रहा हूं मैं माफी माफी मांगूगा PTI से और आपके डबे मैं से क्या निकला था बाद में आपको पता है और उसके बाद क्या आपकी इखलाकी अपरोच नहीं बदती थी कि आप माफी माइने की बजाए एक अपने ذاتی ریونج میں ایک پارٹی کے پیچھے پڑ گئے ہیں اور آپ کو دوسری پارٹی اس لیے استعمال کرتی کہ آپ ان کے رشتہ دار ہیں اور آپ اس چیز کا benefit اٹھاتے ہیں اپنی personal رشتہ داری کا اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں irresponsible statement دے رہا ہوں آپ responsible statement دے رہے ہیں جو رحام خان کر رہی ہیں امران خان کے ساتھ وہی آپ کر رہے ہیں آپ کی بھی ان کے ساتھ نازق رشتہ داری ہے آپ اس کو exploit کر رہے ہیں اور آپ دوسرے لوگوں کو کہہ رہے ہیں میں تو کچھ میں نہیں کہہ رہا پرسنل ہو جائے گا پرسنل ہو جائے گا پرسنل ہو جائے گا دارڈ صاحب ان کو میموٹ ٹیپ لگائے میں بات تو کروں آپ میرے پر ازام لگوا کے مجھے کہتے پرسنل ہو جائے گا آپ ان کے موپے آپ ٹیپ لگائیں اور میری بات سنیں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں پیش ہوا میں نے آپ کو دو باتیں گئے دوبارہ میں دوراتا ہوں کہ جب آپ کوئی بات کرتے ہیں تو اگر وہ بات جو ہے غلط ہوتی ہے اور آپ اس کو غلط طریقے سے پیش کریں تو بدنیتی ہے اگر آپ کو بات پتہ نہیں ہے تو آپ جاہل ہیں متلک ہیں یہ بات پھر غلط کر رہے ہیں دارڈ صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اورڈ کے سامنے پیش ہوئے کیا یہ بات صحیح نہیں ہے میری بات تو سنیں دارڈ صاحب دارڈ صاحب میری بات سنیں میری بات سنیں مجھے ساری بات کا پتہ ہے یہ کیا کرنا جاتے ہیں ان کو بات کیونکہ پتہ نہیں ہے اور آپ کے پروگرام کی انہوں نے ستیاں ناس کر کر رکھ دیا ہے چونٹ بول کے اور بالکل خلق بیانی کر کے ان کو پتہ ہی نہیں میں کون ہوں انہوں نے کہا میرا نام کیا ہے اور میں کون ہوں میں پیش ہوا بھئی میں کس لئے پیش ہوا میں لکسری کبھی نہیں لڑا زندی میں اور جب لڑا مطلب میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے میں تحریک عزاب کوئی دو آنے کا ممبر نہیں ہوں ان کو کچھ پتہ نہیں ہے اور یہ آئیں بات شاہیں لوگوں کو کیوں آپ کے نیوز کر رہے ہیں خدا کے واسے بہت بڑا پروگرام ہے ڈاکٹر مہیز کا اس کو لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں اگر اس کے پروگرام یہ قدر و بزلت نہ ہوتی میں کبھی نہ بیٹھتا میں پہلے دیکھتا میرے بعد ٹائم نہیں ہے میں اچھے پروگرام کے لیے آتا ہوں اور اس مجھے جکی جانا میں اس پروگرام کو بڑے ہائی اسٹی میں رکھتا ہوں لیکن آپ جیسے لوگوں کو جب یہ بٹھائیں گے اس پروگرام کی احسی تیسی پھر جائے گی پلیز ان کو کہیں کہ پہلے اپنی انفرمیشن ٹھیک کر لے پھر مجھے گالی گلوچ آ کے دے دے ٹائم آپ کے پاس پھر لے لے وگر نہ ان کو جا کے انہوں نے کیا اپولوجائز نہ ان کیوں کوئی اوقات ہے نہ حیثیت ہے ان کو کسی بات کا ڈکسپ پتہ نہیں ہے لیکن یہ بات امپورٹن نہیں ہے امپورٹن بات یہ کر رہے تھے کہ انہوں نے جو بات اس وقت کہی تھی میں نے اسی توسیق اس لیے کی میرے متعلق کے ہی میرا خیال ہے وضاعت میرا حق بنتا تھا ایک چیز میں اگر بھٹی صاحب کے میں الزام لگا دوں کہ بھٹی صاحب جہاں کپڑوں کے وغیر پھر رہے تھے اور بھٹی صاحب کے بلکل جھوٹ ہو تو بھٹی صاحب کو وضاعت ہو دینی ہے یا نہیں دینی اور ان کا حق بنتا ہے ایک ٹی وی سکرین پہ ایک ہی طرح کے لوگ بیٹھے تو میں اس کو کرتا ہوں آپ کے پرویان کے اندر نیازی صاحب ہم کر رہے تھے نیازی صاحب نیازی صاحب مجھے بریک لینی یہ آرکسٹریٹڈ ہے یہ آرکسٹریٹڈ ہے اس کے پیچھے ایک پرویان ہے اور یہ سارے لوگ اس آرکسٹریٹڈ پرویان کی آخری بات فضل عمان صاحب نے کہا ہے نا ایک ڈگڑی کی اوپر ناچنے والی بندر بند نیازی صاحب مجھے کسی کے پاک گنجائے سی نہیں ہے نیازی صاحب مہربانی کیجئے مجھے بریک لینی ہے ناظرین ہمیں بریک لینی ہے میں اتنی وضاحت ضرور کر دوں کہ اس پروگرام میں عمومن آئیڈیاز ہی ڈسکس ہوتے ہیں یہ بہت ہی کم ہوا ہے اس پروگرام میں اور یہ ایک واحد پروگرام ہے پاکستانی کرنٹ افیرز کے ٹیلیویزن چینل میں جہاں آئیڈیاز زیادہ پیش ہوتے ہیں ریٹنگ کا خیال نہیں رکھا جاتا یہاں پہ لڑائی جھگڑے ذاتی الزامات بہت کم ہوتے ہیں اور اگر ایسا ہوا بھی ہے تو لوگوں کے درمیان ہوا ہے میرے اور گیسٹ کے درمیان ایسا کبھی بھی نہیں ہوا اور نہ کبھی ہوگا بریک کے بعد آتے ہیں اور حمزہ شریف صاحب نے آج جو پوزیشن اختیار کی ہے اس کی سیاسی اہمیت پہ بات کرتے ہیں آفٹر تر بریک ناظرین ویلکم بیک وقفے سے پہلے شہباز گل اور حفیظ اللہ نیازی صاحب کے درمیان جو تقرار تھی اس کے وقت سے کچھ ٹاپک ہمارا جو تھا اس سے ہم ہٹ گئے لیکن وہ ٹاپک بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ آج سانگلہ ہل میں حمزہ شریف صاحب نے بہت عرصے کے بعد انہوں نے تقریر کی اور اس تقریر میں کھل کے پہلی دفعہ وہ پہلے تقریر میں آئے نواز شریف صاحب سے مریم نواز صاحبہ سے پہلے انہوں نے تقریر کی اور کھل کے انہوں نے نواز شریف صاحب کو سپورٹ کیا جو ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ سمجھا جا سکتا ہے قائد کا نام لینے سے مزہ نہیں آتا سانگلہ ہل والو میرا دل کہتا ہے کہ نواز شریف کا نام جب آئے تو اس سے پہلے وزیراعظم لگے وزیراعظم نواز شریف کنٹینر پر چڑھ کر گالیاں رکالنے سے کوئی لیڈر نہیں بنتا وزیراعظم کے خواب دیکھنے چور دروازے سے ساتھ شک کرنے سے کوئی لیڈر نہیں بنتا نواز شریف بننے کے لیے بڑے پاپڑ بھیلنے پڑتے ہیں نواز شریف بننے کے لیے بڑے پاپڑ بھیلنے پڑتے ہیں یہاں ایک کلیر ہمیں شفٹ نظر آتی ہے یعنی وہ حمزہ بہت اچھا بولے بہت انٹیلیجنٹ ان کی سپیچ تھی ساری کوئی اموشنل بھی نہیں تھی کیلکولیٹڈ سپیچ تھی لیکن پہلی دفعہ انہوں نے کھل کے بھٹی صاحب انہوں نے نواز شریف صاحب کو سپورٹ کیا اتنے مہینوں میں کبھی اتنا کھل کے وزیراعظم نواز شریف ان کو سپورٹ نہیں کیا کیا ہوا میں تو بڑا حیران ہو گیا ہوں آپ کی سوچ دانش اور اکل پہ کہ آپ حمزہ کی نواز شریف صاحب کے حق میں بولنے کو ٹرننگ پوائنٹ ہماری سیاست کا کہہ رہے ہیں نہیں ان کی اپنی پارٹی کے اندر کی پی ایم ایل ایم کی انٹرنڈ ڈائنمک سے شکر خوف کریں وہ چار بندے ہیں جن کی سروائیول کا مسئلہ ہے ایک ہے میاں محمد نواز شریف ایک ہے میاں محمد شباز شریف ایک ہے مریم صاحبہ ایک ہے حمزہ ارشاد بھٹی اس میں پانچوہ اگر وہ شامل کر لیں تو یہ اس سیاست کا ٹرننگ پوائنٹ ہے آپ کیسی بھتیجہ چاچے کی بات کر رہا تھا آپ ٹرننگ پوائنٹ کر رہے ہیں اس سے پہلے بھتیجہ نے چاچے کو کھل کے سپورٹ نہیں کیا بھائی وہ ایک کیونکہ ہمیشہ نہیں سنیے سنیے چاچہ تایا وزیراعظم بن سکتا تھا نہیں نہیں دیکھئے اس لیے وزیراعظم بند نہیں سکتا وہ ایک الہیدہ پوائنٹ تاک شوٹ شوٹ اس سے حمزہ شباز سے بڑے دو بیان ہیں جو میں کہ مریم صاحب وقت وہ چھوڑ دیں جو نے پاکستیوں سے ملائے تھا وہ چھوڑ دیں نواز شریف اور شباز شریف کے بیان جو آپ حضم کر گئے ہیں جس پہ آپ نے اور میری قوم محران ہو قسم سے کہ وہ کوئی بولی نہیں ایک بیان کیا تھا جو میاں محمد نواز شریف صاحب نے دیا تھا وہ دیا تھا کہ میں قائد عظم کے پاکستان کا مقدمہ لڑوں گا ایک بیان دیا تھا شباز شریف نے کہ قائد عظم کے حقیقی وائرس سیاسی وائرس یہ بیٹھے ہوئے آپ سنیے چار پانچ جملے آپ کو پساد نہیں آئیں گے کیونکہ آپ پہلے ہی میں نیازی صاحب کو بلنوں لے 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 نیازی صاحب یہ میں نیازی صاحب کے لیے پیش کر رہا ہوں اس کے بعد اس پہ وہ اثر دے دے اس پہ وہ دے دے کیونکہ میں لاجیکل بات کروں گا نیازی صاحب اس کو قائد عظم صادق اور امین تھے قائد عظم کا مقدمہ اور قائد عظم کا وارث قائد عظم سیاسی صادق اور امین تھے قائد عظم نے کبھی عوام پارلیمنٹ اور عدلیہ کو بے وکوف نہیں بنایا قائد عظم کی کوئی خفیہ جدادے نہیں تھی خفیہ کمپنیاں نہیں تھی خفیہ اکاؤنٹس نہیں تھے سنیے گا دو تین لائنے قائد عظم نے کبھی کوئی انہاروں نہیں کیا قائد عظم نے اپنی ذات کے لیے کبھی کوئی آئین یا قانون میں ترمیم نہیں کی قائد عظم کی منی ٹریل کبھی غائب نہیں ہوئی آج تک قائد عظم نے انگریز دور میں بھی کسی عدالت کو جانبدار نہیں کا قائد عظم نے فاطمہ جناہ کے علاوہ کسی رشتہ دار کو پی ایم گورنر ہاؤس میں گھسنے نہیں دیا قائد عظم پچیس گاڑیوں میں نہیں آتے تھے اپنے لئے ایمبولنس دوسری منگوانے سمنا کر دیا تھا اتنے بیمار تھے ائرپورٹ پر قائد عظم نے اپنی ساری جداد تعلیمی داروں کے لیے وفت کر دی تھی ایک بندہ جو مارشلہ دور میں پروان چڑھا ہو جو مارشلہ دور میں پروان چڑھا ہو جو عربوں خربوں پتی ہو جس نے چھانگے مانگے جی آئی ٹی اور پتلی گھڑی سے نکلا ہو گیا وہ قائد عظم کے پاکستان کا نیازی صاحب یور کانٹر آرگیمنٹ دیکھیں جی بٹی صاحب نے جو باتیں کہیں مجھے تو اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے قائد عظم میری جو ذاتی جو جس تو کہنا چاہیے کہ میں بھی جتنے جو پولٹیشنز ہیں میری پیشن ہے ان کے بارے میں جاننا جانج پرطال کرنا قائد عظم میرا خیال ہے کہ جو موڈرن پولٹکس ہے جس جو ہم لے کے چلے و پیچھے تین سو سال سے سارے تین سو سال سے حقیقت ہے ڈاٹ صاحب قائد عظم کی کیپیسٹی کا اس لیول کا لیڈر کو پیدا ہوئی نہیں سکتا لیکن یہ جو بات کر رہے ہیں اس کو یہ جو ہے جس کو کہنے زمین آسمان یا خلابیں ملا رہے ہیں دیکھیں ہر بندہ جو ہے قائد عظم کے کے بارے میں یا مسلم لیگ جو ہے اس کے بارے میں یہ کہتا ہے میں مانتا ہوں یا نہیں مانتا ہوں بلکل صحیح بات ہے بلکل صحیح ہے کہ بٹی صاحب کو بھی نہیں ماننا چاہئے میں بھی نہیں مانتا ہوں گا یہ کہا جاں کہ یہ کوئی وارث ہے لیکن وہ تو اس پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو قائد عظم کے ساتھ کمپیر کرنا مناسب نہیں ہے نہیں نہیں کمپیر نہیں کیا یہ تو زیادتی کر رہے ہیں بٹی صاحب یہی تو میں کہہ رہا ہوں جب میں کہہ تو یہ ٹویسٹ کرتے ہیں پھر بٹی صاحب غصہ انہوں نے زیادتی نہیں کی شہباز شریف نے زیادتی نہیں کی نواز شریف نے زیادتی نہیں کی میں معذر چاہتا ہوں سر میں معذر چاہتا ہوں میں نے زیادتی کر دی معذر چاہتا ہوں نیازی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج حمزہ حمزہ شریف نے جو آج سٹینڈ لیا ہے کھل کے کیا آپ سمجھتے ہیں कोई फरक आया है? मैं मुईद एक बात हूँगा के भुटो साफ ने जब शकंदर मिर्जा की माशलाग कैबिनेट से वाईूब खान की कैबिनेट में उठाने वाले पहले तीन मिनिस्टर में से एक मिनिस्टर उन्हें ने वाईूब खाता है के तारीख में आप को कैदियाजम से उपर रखा जाएगा मेरा खाल इतनी हिर्जा सराई किसी ने नहीं की वो खात ने इस वक्त तारीख के आर्काइज में डॉक्यूने में हिस्टर बेश्चमार किताबों में वो आच चुका है कई दो हमारी खबारों चाप चुका है जहां तक यह है जी के हमदा शबास समाज शरीफ साब के बारे में कोई बाद सोच भी नहीं सकते वो सित के दिल से उनको जो है जिसको कहना चाहिए कि बाप के बरदर्जा देते हैं और यह उसी तरीके ट्रीट करते हैं रोल इन्हों मुथलिफ रखे हुए हैं रोल होते ही मुथलिफ हैं मैं अमरान खान के जैल रहा हूँ और मुझे मेरे खाल है कि दिल और जान से मुझे साथ था लकि मुझे तफाक नहीं था मतलब यह नहीं था कि मैं उनकों को ख़लाप हो गया था अल्टिमेटली वो जो फैसला हो करते थे तो मैं भारी दिल के साथ इवा हैं जब मुशर्ण की सपोर्ट की थी तो मैं भारी दिल के साथ को खबूल कर लेता था क्योंकि जब आप किसी के साथ होते है तो पिर end of the day रज़ार रभाणी साथ ने भी वोड सिजरानी को ही दिया अब लोग इतरास कर रहे हैं कि रज़ार रज़ार रभाणी जो कि ऐसे बंदे ने क्यों दिया अब मेरा खैल है रज़ार रज़ार रज़ानी साथ ना देते तो कहते हैं चुकर खुद बनना चाते थे उनकी पार्टी के अंदर इस चीज़ है बाकी जो फैमिली की पॉलिटिक्स है ये बड़ी जाती है एक चीज़ है पार्टी साथी साथ लेकिन हफीज उला न्याजी साथ इनका दो फिक्रे कहने दे दो फिक्रे का अर्गिमेंट ये था कि ये जो टिकेट का जगड़ा हुआ है इससे पहले आपने कहीं पर तहरीक इनसाफ पे इस तरह से खुल के तनकीदी हमले ये नहीं की है और ये जो टिकेट की डिस्टिभीशन का जगड़ाए इनके बायी का दार नीचा पता है कि मैं तहरीक इनसाफ के साथ दिल जान से साथ था, इमरान मेरा बहुत ही अच्छा बच्छ पर दोस्ता, मैं उसका करीब तरीन मर्द रिश्दार हूँ, उनके वालिद की डेस्ट के बाद, ये सारी बात अपनी जग़ा है, मेरे उनसे एक तलाफात है, मैं दूर हूँ, क्या वज़ा है, नहीं वज़ा, बहुत सरी चीज़े मैं अमरान के बारे में पबलिक में ना कहूंगा, ना कह सकता हूँ, उसी बहुत सरी खूबियों का मैं आज यू मतरफ हूँ, ये जो बात कह रहे हैं, जगदम अपनी ट्विस्ट चु लिया है, इसी अभी क्या क्या पर्मा चल्दी, अब उसको ट्सक कर भी कहते हैं, मैं उसका जवाब दू, मैरी आज़साब प्रोग्राम रखें इस बंदे को मेरी साथ मिखाए, मैं खुदा करें, आप प्रोग्राम करें, और मैं इसके बात बताऊँ गलत नहीं थी, मैं अभी मी रिपीट कर रहा हूं, आप आप नि यह सब कुछ तब शुरू किया, जब आपके भाई को टिकट डिनाई किया, जाज़साब यह पन्दा लोगों को दोखा दे रहे है, यह लोगों की आँखों में थूल ढूग रहे हैं, आप क्यों नी मनतें को आप इस फेक्ट को, आप इस फेक्ट को डिनाई किजिए, आप इस प्रक्राइब के जब आपके भाई को टिकेट डिनाए हूआ उसके बादे हुआ यह बंदा को टार्टून बढ़ा दिया आपने अपने जाए अजिक प्राटून और ड्रेकोन अब बना जाएए आप मेरे मुझे बढ़े हैं इस तरह की बजारी जुबान में हम न आ जाएं तो बतर है आर्गुमेंट कर ते अर्गुमेंट करते हैं है और्गुमेंट सब न्याज साब, मेरी बात सुनते हैं ये जो कुछ बात है, मैंने ये काया है, न्याजी साब इस पे अलग प्रोग्राम कर लेंगे, न्याजी साब इस पे अलग मनासरा कर लेंगे, मुझे इस प्रूरा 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 इ नाजिस साब मुझे प्रोग्राम का इस्ताम करना है। यहाँ पर बज़े प्रोग्राम गैस से बहुत चुक्रिया। जॉइन करने का डिस्क्रिशन थोड़ी इसमें बहुत परस्नल भी होगी। नाजिर एक बहुत ही आम नक्ता यह है कि अब से 24 गंटे 48 गंटे पहले पाकिस ساتھ تھا ساؤت ایشیا افیرز کا ایڈوائزر پاکستانی پرائم نیسٹر کا کوئی نوٹ ٹیکر فوران آفس کا ان کے ساتھ نہیں تھا جس کا دوبارہ اسی طرح کا نتیجہ نکلا کہ پاکستان کے وزیراعظم کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے اور امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ کے آفس نے ایک تفصیلی بیان جو ہے ایک تفصیلی کومنٹ جو ہے اس میٹنگ کے حوالے سے جاری کر دیا ہے ہم توقع کرتے ہیں کہ خاکان عواسی صاحب جن کی ہم نے ہمیشہ ہی بہت تعریف کی ہے اس پروگرام میں بھی کی ہے سوشل میڈیا میں بھی کی ہے وہ اپنی اس روش پہ اور اپنے اس ڈیسیجن پہ نظر سانی کریں گے وہ غور کریں گے کہ کیسے انہوں نے ایک انتہائی irresponsible step اٹھایا ہے اور یہ دوسری تیسی دفعہ ہو چکا ہے کہ پاکستانی لیڈرشپ نے اس قسم کا اہمکانہ قدم اٹھایا جیسا کہ خاکان عواسی صاحب نے مائیک پینس کے ساتھ ملاقات میں اٹھایا ہے I hope کہ خاکان عواسی صاحب will reflect on this unwise step جو کہ انہوں نے واشنگٹن میں اس میٹنگ میں اٹھایا آج اتنا ہی ناظرین اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے بہت شکریہ موسیقی